हेलो बियुवर्स आज हम ये फेस मास्क प्लस हेर बेंड बनाएंगे अपने वीडियो में तो चलिए बनाना शरू करते हैं अब हम अपने मास्क को इस तरह पहनेंगे ऐसे और यह हमारा होल है जो बना हुआ इसको हम कान में ऐसे डालेंगे यह हमारी जो स्टिप से इनको बैक में हम थोड़ा घुमा के ऐसे करके आगे हेर बैंट के जैसे पाल लेंगे अब बैक साइड देखिए हमारे इस तरह से आएगी आसक बनाने के लिए ये मेंने कपड़ा लिया है ये कपड़ा हमारा डबल है और cotton का कपड़ा है इस कपड़े का measurement हमारा यहां से 10 inches है और इस side से हमारा 7 inches है अब इस कपड़े को हम ऐसे fold कर लेंगे अब कपड़े को मैंने fold कर लिया है यह हमारी folded part है अब हम इस corner से यहां से 1 inch पे निशान लगाएंगे इस साइड में भी हम एक इंच पे निशान लगाएंगे ये दोनों निशान मिलाके हम ऐसे लाइन लगा लेंगे अब उपर की साइड हम यहां से बन एंड हाफ इंच पे निशान लगाएंगे और इस साइड में हम एक इंच पे निशान लगाएंगे और ये भी हम दोनों निशान ऐसे मिला लेंगे अब ये दोनों निशान हैं हम इसको ऐसे गुलाई में मिलाते हुए यहाँ पे लियाएंगे यहाँ पे ऐसे अब इस साइड से हम दो इंच पे निशान लगाएंगे टू इंचिस पे ये उपर की साइड से भी हम दो इंच पे निशान लगाते हैं अब ये निशान और ये दोनों को हम ऐसे मिला लेंगे ये उपर वाले निशान भी हम ऐसे ही मिलाएंगे अब ये और ये लाइन इसका हम सेंटर लेंगे और से आदा इंच ऐसे रखेंगे और यहां से हम ऐसे राउंड में यहां तक मिला देंगे अब उपर की साइड यहां से यहां हाफ हम लेंगे और एक इंच में निशान लगाएंगे और यह भी राउंड ऐसे हम कर्व बना लेंगे यह हमारा ड्राक बन गया है अब ऐसे ही हम कटिंग कर लेंगे जैसे यह पार्ट है हमारा ऐसे हम राउंड में ऐसे काटते जाएंगे यहां पर छोड़ सकते हैं और यहां से भी हम राउंड में ऐसे काट लेंगे ये पार्ट है हमारा इसको भी हम ऐसे जो कर्व है वही काटेंगे अब ये हमारी कटिंग हो गई है और ये प्लेस हमारा जुड़ा हुआ है इसको भी हम कट कर लेते हैं अब ये हमारा डबल कपड़ा हुआ इसके अंदर हम filter लगाएंगे तो ये मैंने white color का कपड़ा लिया है ये हमारा ऐसे है इसको मैंने fold कर लिया है तो ये part हम ऐसे रखेंगे इसके उपर इससे हम आदा इंच कम काटेंगे ये pattern मैंने ऐसे बिना लिया है यहाँ पे हम आदा इंच कम लेंगे ये हमारा अंदर filter आए सिलाई करेंगे तीनों पर अब हमारे यहां पर सिलाई लग गई है इसके बाद यह हमारा कर्म में है तो यहां पर हम कट्स लगाएंगे तीनों पीसिस पर अब हम अपने पीस को ऐसे सीधा करेंगे और यहां भी सिलाई लगाएंगे यह पार्ट हमारा सिलाई का है यहां बहार जो हमारे यह parts है, इनके उपर शिलाई लगाते हैं, अब यह सब शिलाईं लगे हैं, अब हम अपने मास्क को सेट करेंगे सारे कपडों को, तो यह पहले यह से रखूंगी में, पीस यह उल्टा साइड हमारा इस साइड जाएगा, इसके बाद हम यह इनर रखेंगे, ऐसे सिल जाइओं से सिलाईं मे ला लेंगे तीनों पीसों की और यह पेशाम पेशन साइण के किया यहां पेशाद को साइड में अब यहां पेशा किक हमस्याय चाहे से हमें जतुख कितीर से किक दिए यहां प्लेश sickness है कि चैँदों आपर की यहां अपने गत्याय Studio शवी अब आपी सीधा करेंगे, हमारा मासक सीधा हो गया है, यहाँ पे हम आइरेन करेंगे और सिलाईयों को बिठा लेंगे, अच्छे से अब यह मारा मासक रेडी हो गया है, इसको हम इलास्टिक निलगंगी, बांधने बाला बनाएंगे तो इसके लिए भी हम दूसरा कपड़ा रेडी करेंगे ये कपड़ा लिया है मैंने ये कपड़ा हमारा मेजरमेंट में यहां से 23 इंचिस है और यहां से चोड़े में हमारा 6 इंचिस है ये हमारे 2 पीस है अब इस कपड़े को हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे ये मैंने फोल्ड कर लिया है ये हमने जो मास्क बनाया है ये इसके ब्राबर आना चाहिए थोड़ा थोड़ा हमारा सिल्टाई में जाएगा वो हमारा एक्स्ट्रा होना चाहिए अब हमारा ये कोर्नर है यहां से हम एक इंच पे निशान लगाएंगे इस साइड से भी हम एक इंच पे निशान लगाएंगे ये हमारे दो निशान लगए है अब हम यहां से सीधा दो इंच पे निशान लगाएंगे ऐसे ये भी हम दो इंच पे निशान लगाएंगे यहां पे अब यहां पे दुन्नों को मिला लेंगे ऐसे यह हमारा box जैसा बन किया है अब यह हम कट कर लेंगे यह वाला part अब यह हमारा कट हो चुका है अब इस corner को हम set करेंगे अब यहाँ पर मैं आदा इंच रख ऐसे लगाऊंगे निशान इस side से भी हम आदा इंच लगाएंगे यह center में हमारा दो इंच बचना चाहिए ऐसे इसके बाद हमारा यह निशान है यहां तक हमें तिर्शा लाइन लगानी है यह लाइन मैंने लगा दी है अब यह दूसरा यहां से भी हम तिर्शा लाइन लगाएंगे यह दोनों लाइन मैंने लगा दी है ऐसे ही हम कट कर लेंगे ऐसे लाइन से हम यहां से ऐसे ही हम दूसरी लाइन काटते हैं अब यह पीस मैंने ऐसे काट दिया है अब यहां से मैं एक इंच पे निशान लगाऊंगी ऐसे हम लाइन लगा लेंगे यह line लगा लिए है और इसका center ऐसे बना लिया है अब हम यहां से ऐसे लगाएंगे और इस side से हम ऐसे लगा देंगे और ऐसे ही हम cutting कर लेंगे इस तरह से अब देखें यह strips हमारी ready हो गई है यह दो हमारी चार पीस हैं यह दो बनेंगी हमारी दोनों side के अब हम दो दो पीस ऐसे निकाल लेंगे अब हम सिलाई लगाएंगे तो यहां पे ध्यान देजिए यह हमारा part है यह block है यहां से सिलाई लगाते हुए ऐसे पूरा यहां तक सिलाई लगाएंगे यह मैंने इतना पार्ट शोड दिया है यहां से ऐसे ही लगाएंगे जैसे हमने कटिंग की है यहां से लगाते हुए यहां तक सिलाई लगाते हैं अब यह सिलाई मैंने लगा दी है यहां पे थोड़ा ध्यान से देखे यह मैंने पाट यहां पे दो इंच पे निशान लगाया था लेकिन थोड़ा छोटा लग रहा है इसलिए यहां पे हम 3.5 इंच पे निशान लगाएंगे यह अब ये सिलाईया हमारी लग गई हैं ये हमारे कोर्णर है ऐसे इसको हमें सीधा करना है तो यहां से हम थोड़ा थोड़ा कट लगाएंगे जिससे हम सीधा करेंगे तो हमारी सिलाईया एकदम पराबर आ जाएंगी ये भी हम थोड़ा थोड़ा काट लेंगे ऐसे ये हमारा दूसरा कोर्णर है यहां से भी है ऐसे कट लगा लेंगे हम अब हमारा ये पीश सिलाई लगके रेडी हो चुका है अब हम सीधा करेंगे तो यहां पे हमने सिलाई नहीं लगाई थी यहां से हम सीधा करेंगे यह corner है हम ऐसे ले लेंगे ऐसे हम सीधा कर लेंगे यह हमारा यहां पे निकलाया है यह strip से हम इसको pen से निकालेंगे ऐसे हम pen ऐसे करके ऐसे हमारा निकल जाएगा यह हमारा खाली प्लेस है यहां पे आएगी यह ऐसे यहां पर ही हम पैन से यह सीधा कर लेंगे इसकी नोक यह हमारी दूसरी साइड है इसको भी हम ऐसे पैन रखके थोड़ा ऐसे करेंगे यह हमारे दोनों पार्ट ऐसे निकला है दूसरा पीस भी हम ऐसे ही सीधा करेंगे अब ये दोनों पीस मैंने सीले कर लिये हैं ऐसे अब हम आइरन करेंगे इनके उपर अब ये हमारी स्ट्रिप्स रेड़ी हो चुकी है अब हम अटेच करेंगे अपने मास्क के साथ ऐसे हम मास्क को रखेंगे और ये हमारी स्ट्रिप्स है अब हमारा ये मास्क है, यहां पे हमारा प्लेस खाली था, यह छोड़ा हुआ मैंने, यहां पे हम एक स्रिप्स ऐसे रखेंगे, आदा इंच अंदर डालेंगे ऐसे, यहां पे पिन लगाती हुमें, अब यह दोनों साइड मैंने सेट कर दिया है, पिन लगाके, अब हम यहां यहां पे दो सिलाईयां लगाएंगे, इस साइड भी, अब यह सिप्स मैंने अटेच कर दी है, यहां पे, अब हम सारे फेस मास्क पे, यहां से लेके, पूरे में सिलाई लगाएंगे, एक दम फिनिशिंग बाली सिलाई लगाते हैं, अब यह सिलाईयां मैंने लगा दी है, सारे में यहां पे भी हम सिलाई लगाएंगे यह हमारा कट वाला प्लेस है अब देखिए हमारी यह उल्टी साइड है यहां पे हम कुछ फिल्टर के लिए जैसे हमारा टिशू पेपर बगरा डाल सकते हैं अब इस मास्कों मैं पहनना बताऊंगी कैसे पहननेंगे हम तो उससे पहले अगर आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सेनल पे नहीं है तो बैल बटन भी दबा लें अब हम अपने मास्कों इस तरह सपहनेंगे और यह हमारा होल है जो बना हुआ इसको हम कान में ऐसे डालेंगे यह हमारी जो स्टिप से इनको बैक में हम थोड़ा घुमा के ऐसे करके आगे हेर बैंड के जैसे पाल लेंगे अब बैक साइड देखिए हमारी इस तरह से आएगी चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में